So hello guys, आपको पता है 2020 जा चुका है और आ गया है 2021, जो अपने साथ साथ लाया है एग्ज़ाम। यार एग्ज़ाम का नाम सुनते ही मतलब इतना ज़्यादा टेंशन हो जाता है ना कि कैसे तैयारी करेंगे, क्या होगा, कैसे एग्ज़ाम्स में क्या करेंगे क्या नहीं। तो हाँ, मैं आज आप लोगों के लिए लाई हूँ पांच ऐसी क्विक और Effective, Effective Tips जिससे आप लोगों की तैयारी बहुत ज़्यादा अच्छे से होगी। तो चलो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं 5 tips for quick revision. तो सबसे पहली टिप है make a revision time table and adhere to it. इसमें आप सबसे पहले अपना एक टाइम टेबल तैयार करेंगे अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग। इसका क्या फ़ायदा होगा आपको? सबसे पहला फ़ायदा ये होगा कि आपको पता होगा कि आपको कितना, क्या और कैसे पढ़ना है। यानी अगर आपके पास एक दिन है तो एक दिन में आपको कितना सिलेबस कवर करना है। दूसरा ये रहेगा कि आपकी जो एनेक्सिटी है या जो आपका एग्ज़ाम फियर है वो आपको बहुत मिनिमाइज हो जाएगा और जो आपके मार्क्स हैं वो कीप अप होंगे। तो सेकंड टिप है recall and summarise at regular interval. इसमें आपको क्या करना है, आपको हर दिन बाद या फिर हर थोड़े थोड़े टाइम बाद आपके जो नोट्स जो आपने पढ़े हैं उनको समराइज़ करते रहना है। आप उनको अपनी ओन लैंग्वेज में, ओन वर्ड्स में लिखने की कोशिश करो। इससे क्या होगा, एक तो आपकी जो मेमोराइज पोटेंशियल है वो एनहांस होगी, दूसरा आपके लिए चीज़ ईजी हो जाएगी लर्न करना जब आप उसको अपने ही वर्ड्स में लिखेंगे। थर्ड टिप है यूज़ माइंड मैप और डायग्राम्स। इसमें क्या होगा, आपको डायग्राम्स के थ्रू सारी चीज़ें समझनी है। हम क्या करते हैं, किताब उठाई और बस पढ़ने लग गए उसको, यार वो बहुत टफ हो जाता है लर्न करना और इंटरेस्ट भी नहीं आता है, एक टाइम के बाद बोर हो जाते हैं। तो इस टिप से क्या होगा, अगर आप इसको यूज़ करोगे तो सबसे पहला तो आपका इंटरेस्ट बनेगा डायग्राम्स से अब जब, जब आप पढ़ोगे, ठीक है। जो आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर है वो इंक्रीज़ होगी, जो आपकी क्रिएटिविटी है या माइंड डेवलपमेंट है वो सबसे ज़्यादा होगी। और सबसे बेस्ट चीज़ है कि आपको लर्न बहुत ज़्यादा टाइम तक रहेगी ये। फोर्थ टिप है find a friend to explain the topic. आप क्या करोगे, किसी भी अपने एक फ्रेंड के पास जाओगे, उसे टॉपिक बिल्कुल अच्छे से विद कॉन्सेप्ट समझाओगे। इससे क्या है, आप पहला तो आपको किस चीज़ का बेनिफिट होगा कि आपकी जो revision है वो अच्छे से हो जाएगी। दूसरा, अगर बाय चांस आपसे कोई टॉपिक रह गया है या आपको नहीं समझ आ रहा तो आपको वो पता लग जाएगा और आप टीचर से जाके कंसल्ट कर पाओगे, अपना डाउट क्लियर कर पाओगे। सो फाइव फिफ्थ टिप है keep your study target reasonable. हमेशा कोशिश करनी है कि आप जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। ये नहीं है बस किताब उठाई यार पढ़ लो एक रात पहले जितना हो सके बस पढ़ लो, नहीं, it's just spoil your all exam practices. Okay, तो आपको क्या करना है, आपको अपनी पूरी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके चलना है।
ठीक है, वही टॉपिक्स आपको लर्न करने हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। ये नहीं है कि आप कल आपका केमिस्ट्री का या किसी भी चीज़ का एग्ज़ाम है और एक रात पहले आप लगे पड़े हो सारा सिलेबस पढ़ने। नहीं, आपको सिर्फ वही चीज़ें पढ़नी है जो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो, जो आपको लगता है कि ये एग्ज़ाम में आ सकती है, वही चीज़ें पढ़नी है। इससे क्या होगा, आपका जो एग्ज़ाम देने, जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो वो एग्ज़ाम आपका बहुत अच्छा जाएगा और जो रिज़ल्ट आप चाहते हो, जो डिज़ायर रिज़ल्ट आपको चाहिए, वही आपको मिलेगा। होप ये टिप्स आपकी स्मार्ट स्टडी को और भी ज़्यादा एफिशिएंट बनाएं और Effective बनाएं। सो येस, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो।